आज का हमारा टापिक है ठीशू कल्चर को स्टार्ट करने जा रहे हैं तो आज हम डिसकस करेंगे ठीशू कल्चर को कि ठीशू कल्चर असल में क्या है तो डेली बेस में हमने बहुत सारे टॉपिक्स को पढ़ा है इसके अंदर हमारे पास और्गिनिजम प्रोड्यूस हो जाते हैं लिविंग और्गिनिजम किस तरह प्रोड्यूस होते हैं यह सारे के सारे प्रोसेस पर कंटिनिविटी ऑफ लाइफ हमारे पास रिप्रोड्यूस होता है तो इसी तरह यह भी एक प्रोसेस है टिशू कल्चर असल में यह क्या है यह एक टिक्नीक है जिसके जरीय से हम क्या करते हैं एक और्गिनिजम को हम प्रोड्यूस करते हैं अर्टिफीशली यही किसी भी और्गिनिजम को जब हम अर्टिफीशली प्रोड्यूस करते हैं आउटसेट दवाडी एक मीडियम में तो उस प्रोसेस को हम क्या किएते हैं इस टिकनीक का नाम है टिशु कल्चर it is a technique in which a tissue fragment of organism यह निए plant is treated in artificial medium or nutrient medium in order to produce a whole organism in a plant तो समझ गई अच्छे इसके लावा the growth of tissue outside the body in a tissue having nutrient medium in order to produce an identical genetic copy of the organism in a tissue culture वह असल में वह खिकनीग नियुकर असल में वहां किसी भी औरगी All जैङ शञता हू Due धूर्थ का यह दो टाघप का है या तो वह अर्गनाइज ग्रोध होगा या अनर्गनाइज क्लूध होगा तो अभी चलो जी हम देख लेते हैं अभी हम इसके अंदर पढ़ेंगे किस तरह इसके अंदर सबसे पहले क्या होता है के लेस्ट अभी के अंदर हम पढ़ेंगे किस सरा प्लांट सबसे पहले क्या हो जाता है इसको जो नेसिसरी इसके लिए जो इन्वारमिन नेसिसरी इसको प्रोवाइड करते हैं उसके दबाडी तो वह जब जो क्या है वह ग्रोट करता है एक आर्गेंड मनाता है तो इसका इसका हो त्राइप के या या आर्गनाइस में पढ़ेंगे जब आप के साथ क्या हो जाए वन फार्मन रों स्टुक्चिर जब एक सच इस त्रहिट भूंड घ्रटयू एकसा कि कई एफधास्टी स्रा एक सब्सकांट करने हैं जब हम और उन और ठीवख़ाइज है तो वन आर ने मारिस्ट्रेम को चाहते हैं तो मेरिस्ट्रेम को लेते हैं इसी मेरा स्ट्रेम कलचर का जो ग्रोध है क्या है इसके लावा शूट को लेते हैं इसको हम क्या कहते हैं शूट कल्चर कहते हैं इसके जरीए से हम क्या करते हैं मल्टिपल सूर बनाते हैं नोट कल्चर जब हम नोट को एजा कल्चर यूज करते हैं तो इसको हम नोट कल्चर कहते हैं ठीक नहीं यह सिंगल या मल्टिप सिरे में हम क्या करते हैंं कि इंब्रियो के से सिमाल करके क्या बनाएं यूज कर नावा है क्लच्र यूह सिपन्षिन सिल कल्च्र युँण कल्च्र यूबंग उटन इंदक नावा है वो क्या है वो unorganized growth है ठीक है न के लिस कल्चर में क्या होता है mass of cell विचा बनता है तो तो असल में यह क्या होई यह यह न यह क्या होती है टो असल में युझा है इसके लावा है प्रॉपर्ली और जो अरेंज परॉपर्ली नहीं होता। प्रॉटियों स्व्रीजंह क्लट्र में क्या करते हैं। यजिविंग पार्ट आफफ फॉम स्पर्म। प्रॉपर्समें शिर्ट और प्रॉपर्लाषमी है। तो 5 एंटर कल्चर चाहिए? ऐंथ में यूजर जियाँ, अको पता है यह इंटर जो प्लावर के अंदर फ्लावर्स है तो उसके एंतर जो है इसको हम क्या कर लेते हैं उसको इसको कल्चर यूज़ करते हैं ठीक है ना तो इसी तरह हमारे पास यह लेक्ट्चर हतम हो जाता है तब तक इजाज़त दीजिए इसके बार हम अन अर्कनाइज़ ग्रोथ के अंदर जो कैलस कल्चर है उसको रिटेल में में शाला बात करेंगे ठीक है ना तब तक हमारा हम इजाज़त दीजिए हमारे चल्ड को सब्सक्राइब करें और ताकि हमारे आने वाले न्यू न्यू वीडियो आपको मिल सकें